एक तरफ कोरोना वायरस से निपटने के लिए केंद्र सरकार व राज्य सरकार लॉकडाउन चला रही है, वहीं उस दौरान भी अवैध शराब के कारोबारी तेजी से अपना पांव पसार रहे हैं। इस पर नियंत्रण के लिए आबकारी विभाग सख्त होने के बजाय सुस्त नजर आ रही है। बीती रात सोमवार को तड़के तीन बजे अवैध रूप से जुगाड़ गाड़ी में ले जा रहे देसी मसालेदार शराब की एक बड़ी खेप Chandan पुलिस ने पकड़ी। थानाध्यक्ष श्रवण कुमार ने बताया कि कांवरिया पथ से भारी मात्रा में शराब ले जाने की सूचना मिली थी। इस गैंग को पकड़ने के लिए रात्रि दो बजे से ही टीम लगाई गई थी। पुलिस पहुंचने की भनक लगते ही सभी शराब कारोबारी जुगाड़ गाड़ी पर लोडेड शराब को छोड़कर फरार हो गए। बोरे की तलाशी ली गई तो कैप्टन ब्रांड का 300 एमएल का 1025 बोतल बरामद किया गया। panjwara पुलिस ने शराब माफिया पर कार्रवाई करते हुए मंगलवार की रात थाना क्षेत्र के पासो गांव से एक धंधेबाज को अवैध देसी शराब के साथ धर दबोचा। कार्रवाई की जानकारी देते हुए panjwara थानाध्यक्ष मुरलीधर शाह ने बताया कि उन्हें क्षेत्र के पासो गांव में एक व्यक्ति द्वारा अवैध रूप से देसी शराब बेचे जाने की सूचना मिली थी और इसी सूचना के आधार पर उन्होंने पासो गांव पहुंचकर अवैध देसी शराब के साथ एक धंधेबाज को धर दबोचा। गिरफ्तार शराब माफिया की पहचान अशोक दर्वे के रूप में हुई है। पुलिस ने उसके पास से एक डिब्बे में सात लीटर देसी शराब और पाँच सौ चालीस रुपये नगद बरामद किए हैं। मामला दर्ज कर उसे banka जेल भेज दिया गया। उधर लॉकडाउन के मद्देनजर panjwara में झारखंड बॉर्डर पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। बॉर्डर पर प्रतिनियुक्त मजिस्ट्रेट के साथ साथ मेडिकल और पुलिस टीम भी चेक पोस्ट पर कड़ी निगरानी रख रही है और सीमा के अंदर निर्गत पास वाले आवश्यक वाहन के अलावे किसी भी वाहन को प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। banka के amarpur थाना क्षेत्र के कंजिया गांव के समीप गुप्त सूचना के आधार पर किए गए छापेमारी अभियान के तहत थानाध्यक्ष कुमार सन्नी के द्वारा बालू लदी एक ट्रैक्टर एवं एक बाइक को जब्त किया गया। मामले को लेकर थानाध्यक्ष ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि लॉकडाउन का फायदा उठाते हुए कुछ बालू माफियाओं के द्वारा अवैध घाटों से बालू उठाव किया जा रहा है। सूचना मिलते ही अवैध घाटों पर छापेमारी अभियान चलाया गया। पुलिस वाहन को देखते ही एक बालू लदी ट्रैक्टर के चालक एवं ट्रैक्टर के आगे चल रहा बाइक सवार ने अपनी वाहन को छोड़कर फरार हो गया। मौके से ट्रैक्टर एवं बाइक को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। जब्त वाहन के मालिकों पर खनन अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई की जा रही है।